खजाने की खोज की कहानी। पुराने समय की बात है। गाँव में धनी राम नाम का एक किसान रहता था। उसके पास चार लड़के थे। धनी राम अपना घर चलाने के लिए अपने खेत में कृषि कार्य करता था, लेकिन धनी राम के चारों लड़के बहुत ज़्यादा आलसी थे। वह कभी भी खेतों में काम करने के लिए नहीं गए थे। वह सारा दिन अपना समय गाँव में इधर उधर बैठकर बिताया करते थे। एक दिन धनीराम अपनी पत्नी से बोला कि आज तो मैं ज़िंदा हूँ तो सब कुछ सही चल रहा है, मेरे बाद कौन खेती करेगा? हमारे बच्चों ने तो आज तक खेतों में कदम तक भी नहीं रखा है। धनीराम की पत्नी ने इस पर कहा, कोई बात नहीं, धीरे धीरे ये काम करने लगेंगे। इसी तरह से धीरे धीरे समय गुजरता जा रहा था। एक दिन धनीराम की अचानक से तबीयत खराब हो जाती है और वह बहुत ज़्यादा बीमार पड़ जाता है। इस दौरान धनीराम अपनी पत्नी से कहता है कि चारों लड़कों को मेरे पास बुलाओ, मेरे पास समय बहुत कम है। इतना सुनने के बाद धनीराम की पत्नी अपने चारों लड़कों को उनके पिता के पास बुलाकर लाती है। धनीराम इस बात से बहुत ज़्यादा चिंतित थे कि उसके बाद उसके लड़कों का क्या क्या होगा। इसीलिए उसने अपने चारों लड़कों को अपने पास बैठाकर कहा कि मेरे पास जितना भी कमाया हुआ धन था, मैंने वह सारा अपने खेतों के नीचे दबाया हुआ है। जब मैं इस दुनिया में न रहूँ तो मेरे बाद तुम खेतों में से दबाया हुआ सारा खजाना निकालकर आपस में बांट लेना। इतना सुनने के बाद धनीराम के चारों बेटे बहुत खुश हुए। इसके कुछ समय बाद धनीराम की बहुत ज़्यादा बीमार होने की वजह से मृत्यु हो गई। धनीराम की मृत्यु के कुछ दिन बाद उसके चारों बेटे खेत में दबे हुए खजाने को खोदने के लिए निकल गए। खेत में पहुँचने के बाद चारों बेटों ने पूरा खेत खोद डाला, लेकिन उसमें से किसी को भी खजाने जैसा कुछ नहीं मिला। इस बात से वह चारों बहुत निराश हुए और उन्होंने घर आकर अपनी माँ से कहा कि पिताजी ने खेत में जो खजाने के बारे में बताया था वह एक झूठ था। हम चारों ने पूरा खेत खोद डाला, लेकिन हमें खेत में कोई भी खजाना नहीं मिला। ये सुनकर उनकी माँ बोली कि तुम्हारे पिताजी ने अपने पूरे जीवन में ये घर और खेत ही कमाया है। अब जब तुमने इतनी मेहनत करके पूरा खेत खोद दिया है तो अब उसमें बीज भी डाल दो। इसके बाद चारों बेटों ने खेत में बीज बो दिए और माँ के कहे गए अनुसार खेत में समय पर पानी और खाद डालने लगे। समय बीतता गया और कुछ समय बाद खेत में फसल तैयार हो गई।
फसल काटने के बाद चारों बेटों ने फसल को बाजार में बेचा और उससे जो भी पैसे मिले उससे उन्हें बहुत खुशी मिली। इसके बाद जब चारों बेटे घर गए तो माँ ने कहा कि बेटा, तुम्हारे पिताजी तुम्हें यही समझाना चाहते थे कि जो हम मेहनत करते हैं उसके बदले में ही हमें खजाना मिलता है। आशा करती हूँ कहानी आपको पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। इस कहानी पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके अवश्य बताएं।